नमस्कार किसान भाइयों, आज हम आपको दिखाएंगे neelgay भगाने का एक देसी जुगाड़ जो हमारे एरिया में काफ़ी लोग इसको यूज कर रहे हैं। उन्होंने इसमें देख रहे होंगे आप, दो कांच की बोतलें ली हुई हैं, उनको डंडे के माध्यम से नीचे, रस्सी के माध्यम से नीचे लटकाया हुआ है और देख रहे होंगे हवा के माध्यम से जो काफ़ी ज़्यादा इसमें आवाज़ें आ रही होंगी, जिससे कि हमारी जो neelgay हैं वो डर जाती हैं। ये देखते होंगे आप कितनी अच्छे से इसमें आवाज़ें आ रही हैं। इसमें किसान भैया किसी प्रकार का खर्चा नहीं है। देख रहे होंगे आप, हवा चल, हल्की जब हवा चलती है उसके माध्यम से ये जो नीचे गत्ते इसमें लगाए हैं वो हमारे नट पे लगते हैं और नट जो है हमारा बोतल से जाके टकराता है, जिससे कि इसमें आवाज़ आती है। देख रहे हो कितनी आपको सुनाई पड़ रही होगी आवाज़, यहाँ काफ़ी अच्छी से यहाँ साउंड करते हैं। ये देख रहे होंगे आप, ये हवा के माध्यम से यह काफ़ी अच्छा यह रिस्पांस दे रहे हैं। ये देख रहे होंगे, ये इन्होंने एक गत्ता लिया है और गत्ते के माध्यम से देख रहे होंगे आप, इसमें एक रस्सी की सहायता से ऊपर लेके गए हैं और यहाँ पे उन्होंने एक जो बोतल है उसको भी रस्सी के माध्यम से डंडे से बांधा हुआ है और ये जो गत्ता है और गत्ते को इन्होंने बोतल से बांध दिया है। उसके बाद में ये देख रहे होंगे आप, यहाँ से इन्होंने एक पतली रस्सी के माध्यम से एक बोल्ट लिया है, लोहे के बोल्ट को इसके साथ लटका दिया है और जब यह हवा के माध्यम से बोतल हिलती है हल्की और बोतल के साथ साथ ये हमारा नट भी हिलता है, तो यहाँ जाकर हमारा जो है बोतल से, कांच की बोतल से टकराता है और उसके बाद में देख रहे होंगे आप, ये ऐसे साउंड करता है। ये काफ़ी अच्छा तरीका है किसान भाई, ये हम अपने खेत में आजमा सकते हैं। अगर आपके क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा नीलगायों का प्रकोप है तो ऐसे तरीक़ों से आप नीलगायों को भगा सकते हैं। इसमें किसी प्रकार का किसान भाइयों कोई खर्चा नहीं है। ये देख रहे होंगे आप, काफ़ी अच्छे से साउंड कर रहे हैं। या साउंड जो होता है नीलगायों को सुनाई पड़ता है, जिससे कि वह खेत में आने से आपके खेत में कतराएंगी, जिससे आपकी जो फसल लगी हुई है वो चरने से बच जाएगी। ये देख रहे होंगे, इसी प्रकार उन्होंने इस इधर भी इसी प्रकार उन्होंने किया है। देख रहे होंगे आप, ये इन्होंने लोहे का जो है नट बांधा हुआ है साथ में और ये देख रहे हो नीचे गत्ता है। ये चौड़ा गत्ता जब हवा के संपर्क में आता है तो यह आपस में हिलता है। जब ये हिलता है तो उसके साथ में ये जो हमारा बोल्ट ये भी हिलता है और ये जो है बोल्ट ये जा कर के हमारा जो कांच की बोतल है उसे टकराता है, जिससे कि इसमें साउंड आता है। और इन्होंने देख रहे होंगे तकरीबन पाँच फीट ऊपर उन्होंने ये खेत से ऊपर ये डंडा बांधा हुआ है, जिनके माध्यम से दो बोतलें इन्होंने लटकाई हुई हैं और ये रस्सी के माध्यम से इन्होंने बोतलें बांधी हुई हैं। देख रहे हो कितना अच्छा साउंड कर रही हैं ये बोतलें और काफ़ी अच्छा तरीका है। अगर आपको आपके क्षेत्र में नीलगायों का प्रकोप ज़्यादा है तो आप इस तरीके से अपने क्षेत्र से जो neelgay है वो भगा सकते हैं, जिससे कि आपकी जो फसल है वह चरने से बच जाएगी। और देख रहे होंगे आप, साउंड आप सुन पा रहे होंगे।
किसी भी किसान भाइयों किसी भी प्रकार का इसमें खर्चा नहीं है, यानी फ्री ऑफ कास्ट है। ये आप जरूर ट्राई करिएगा। देख रहे होंगे कितना अच्छा साउंड आ रहा है। ये अच्छी से बोतल लेनी है आपको। जो किसान भैया जो बोतलें यूज करनी है वो आपको हमेशा लो जो कांच की बोतलें हैं वही यूज करनी है, तभी आपका अच्छा साउंड आएगा। और कांच से जब हमारा जो लोहा टकराएगा तो उसकी जो साउंड आएगी वो काफ़ी तेज़ी से आएगी। किसान भाइयों रात में रात में काफ़ी अच्छे से साउंड करता है, क्योंकि रात में बिल्कुल आ, किसी प्रकार की आवाज़ें नहीं आती, तो इसमें ये जब साउंड करता है तो बहुत दूर तक इसकी आवाज़ सुनाई पड़ती है, जैसा कि आप सुन पा रहे होंगे। तो ये काफ़ी अच्छा तरीका है। धन्यवाद किसान भाइयों, कैसी लगी आपको जानकारी हमारी तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।